Hello friends, welcome to the spice clinic. तो आज हम एक बहुत ही अनयूजुअल सी रेसिपी बना रहे हैं marshmallows. देखिए ये कितने सॉफ्ट, कितने स्पंजी बने हैं। हर एक को लगता है कि इसको बनाना बहुत ही मुश्किल है, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। सबसे पहले एक बाउल में दो टेबलस्पून ले लेनी है gelatin. अगर आप वेजिटेरियन हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आजकल वेजिटेरियन gelatin भी उपलब्ध है। इसमें हमने आधा कप डाल दिया है गुनगुना पानी और इसको अच्छे से मिलाकर हमने साइड पे रख देना है डिज़ोल्व होने के लिए। दूसरी तरफ अब हम अपनी आइसिंग शुगर तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने ले लिया है वन थर्ड कप पिसी हुई चीनी और उसमें मिलाएंगे हम तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर के। इन दोनों को भी आपस में अच्छे से मिला देना है और साइड पे रख देना है इस तरह से। इसके बाद हमने लिया है एक कप चीनी और आधा कप पानी। अब हम इससे चाशनी बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हमने एक पैन ले लिया है, उसमें डाल दी है एक कप चीनी और आधा कप पानी जो हमने पहले लिया था। अभी हम इसको घुलने तक पकाएंगे। इसको अच्छे से हिलाते जाना है, इसे अच्छे से हमने गाढ़ा करना है। इसमें उबाला आने लग गया है, पर अभी ये बनकर तैयार नहीं हुई है। तो अब ये काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम इसको टेस्ट कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने पानी ले लिया है, उसमें एक ड्रॉप मैंने डाल दिया है चाशनी का। जब हम इसको इकट्ठा करें तो इसकी एक सॉफ्ट बॉल सी बननी चाहिए। ये अभी नहीं बन रही है, देखिए इसमें थोड़ी सी कसर है। इतने में हमने इसको दो से तीन मिनट और पका लेना है। देखिए हमारी चाशनी साथ ही पकती जा रही है। इसको पकते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। मैं दोबारा से एक बार टेस्ट कर लेती हूँ। देखिए ये इकट्ठी होनी शुरू हो गई है, बिल्कुल एक सॉफ्ट सी बॉल बननी चाहिए। इसमें हल्की सी देखिए ये बॉल बन गई है। जब तक हम इसको थोड़ा सा और पकाएंगे ये पूरी अच्छे से पक जाएगी। देखिए हमारी चाशनी तैयार हो गई है। अब हम इसमें gelatin डालेंगे जिसे हमने साइड पे घुलने के लिए रखा था। अगर इसके अंदर कोई गांठ भी है तो भी कोई चिंता की बात नहीं है, तो वो सब इसके अंदर डिज़ोल्व हो जाएगी। अब हमें इसको एक उबाला देना है और अच्छे से पका लेना है। बस हमें इतना ही पकाना है। गैस हमारी इस टाइम सिम पे है। इसको अच्छे से मिला दें और साथ ही हमने एक उबाला आते ही गैस को ऑफ़ कर देना है।
ये हमारी बनकर तैयार हो गई है। दूसरी तरफ मैंने एक कंटेनर ले लिया था, उसके अंदर मैंने पेपर लगा दिया है। अब उसमें ये आइसिंग शुगर हम स्प्रिंकल कर देंगे इस तरह से। सब तरफ अच्छे से स्प्रिंकल होनी चाहिए क्योंकि ये थोड़े से स्टिकी होते हैं, नहीं तो आपको इसको निकालने में काफ़ी प्रॉब्लम होगी। इसके बाद हम इसे साइड पर रख देंगे। हमने एक खाली बाउल ले लिया है, उसके अंदर हम ये चाशनी और gelatin वाला मिक्सचर डाल देंगे। gelatin में एक अलग सी स्मेल होती है, तो उसको हमें ओवरकम करने के लिए इसमें डालना है एक चम्मच वनीला एसेंस। इसको बिल्कुल स्किप ना करें। इसको अच्छे से चम्मच से ही मिला दिया है। देखिए इसमें से भापें निकल रही हैं, इसका मतलब ये अभी हमारी चाशनी गर्म ही है। इसके बाद हम एक हैंड ब्लेंडर बीटर लेंगे, उससे हम इसको फेंटना शुरू करेंगे। हमें इसे तब तक बीट करना है जब तक कि ये बिल्कुल वाइट ना हो जाए और इसकी रिबन लाइक कंसिस्टेंसी हो जाए। देखिए ये काफ़ी हद तक वाइट हो गई है, पर अभी ये थोड़ी पतली है, रनी है। इसे हमें थोड़ा सा और बीट करना है। इसको बीट करने में हमें पाँच से छः मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा सात से आठ मिनट लगेंगे। देखिए बीच बीच में मैं चेक करती जा रही हूँ। इसे हमें अभी थोड़ा सा और करना है बीट। देखिए हमारा किस कलर का मिक्सचर था और ये बीट करने के बाद कितना फ्लफ़ी हो गया है। देखिए ये बिल्कुल रिबन की तरह गिर रहा है। हमें ये कंसिस्टेंसी चाहिए। अब हमने जो कंटेनर लिया था जिसके अंदर हमने आइसिंग शुगर लगाई थी, उसके अंदर हम आधा मिक्सचर इसका डाल देंगे। अच्छे से स्प्रेड कर देना है मिक्सचर को। आधा मिक्सचर इसके अंदर चला गया है। अब हम आधे मिक्सचर के अंदर, हम इसे डबल शेड का बना रहे हैं इसलिए मैंने ये कर रहा है, नहीं तो आप पूरा एक बार में ट्रांसफ़र कर सकते हो। इसको हम साइड पे रखेंगे और जो आधा मिक्सचर बचा है और इसको थोड़ा सा टैप कर देना है ताकि इसके अंदर कोई एयर बबल ना रह जाए। उसके अंदर मैंने डाल दिया है दो ड्रॉप्स रेड कलर के। हमारा मिक्सचर वाइट था तो ये पिंक कलर का हो जाएगा। उसके बाद मैंने इसको भी इसके अंदर, इसके ऊपर ही ट्रांसफ़र कर दिया है। इसको भी सब तरफ अच्छे से फैला देना है ताकि ये वाइट को पूरे से कवर कर ले। देखिए कितना सुंदर सा पिंक कलर आया है। वाइट और पिंक तो वैसे ही बहुत सुंदर लगते हैं और जब ये marshmallow में मिलेंगे तो बात ही क्या है। इस तरह से हमने इसको साइड से भी अच्छे से कवर कर देना है। और इसके अंदर मैंने दोबारा से आइसिंग शुगर को स्प्रिंकल कर दिया था। उसी तरह छन्नी से हम ये साइड से कॉर्नर्स पे भी अच्छे से कर देंगे और इसको हमें पाँच से छः घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है सेट होने के लिए।
हमारे पाँच से छः घंटे हो गए हैं, अब हम इसको डीमोल्ड कर लेंगे। हमने इसके अंदर पेपर लगाया था तो ये अच्छे से आराम से निकल आया है। बस हमें इसको पेपर को बड़ी ही आराम से सावधानी से छुड़वाना है। इसके लिए मैंने एक नाइफ़ ले लिया है। नाइफ़ के ऊपर थोड़ी सी हम ये आइसिंग शुगर वाला मिक्सचर लगा लेंगे और इसको धीरे से इस तरह से हम पेपर से छुड़वा लेंगे। marshmallow थोड़े से स्टिकी होते हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि जल्दबाजी ना करें, बीच-बीच में इसको डस्ट करते रहें आइसिंग शुगर से। इस तरह से मैंने चारों कॉर्नर इसके आराम से छुटवा लिए हैं। marshmallows बनाना बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं है और ये बच्चों के तो पर्सनल फेवरेट होते हैं। इस तरह हमने इसको उल्टा कर लिया और नीचे की लेयर आसानी से निकल जाती है। बस थोड़ा जल्दबाजी ना करें, ध्यान से निकाल दें। इस तरह देखिए, जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे आइसिंग शुगर दोबारा से स्प्रिंकल कर दें। अब इसको हम इस तरह से एक शार्प नाइफ़ से भी काट सकते हैं अगर हमें स्क्वायर्स चाहिए। मुझे थोड़े से शेप अलग चाहिए थी तो मैंने ये एक कुकी कटर टाइप का ले लिया है, इससे मैं इसको काटूंगी। देखिए ये थोड़ा स्टिकी है, आराम से निकाल लें। देखिए मेरे कितने बढ़िया ये डबल शेप के निकल के आएंगे। इसको भी हम हमें शुगर से अच्छे से सब तरफ से अच्छे से लपेट लेना है। मोल्ड को भी मैंने आइसिंग शुगर से सब तरफ से कर लिया था और देखिए कितने बढ़िया निकल कर आ रहे हैं। इस तरह से एक एक करके मैंने सारे पीसेस marshmallows के निकाल लिए हैं। और जो हमारा लेफ़्ट ओवर बचेगा उससे भी मैंने अलग से शेप तैयार करनी है, इसलिए हमारा कुछ भी वेस्ट नहीं जाएगा। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितने स्पंजी हैं, कितने सॉफ्ट हैं। इसकी जो एक्स्ट्रा शुगर है वो थोड़ी सी झाड़ लें। इसको एक बार ज़रूर ट्राई ज़रूर करके देखना, ये आपको सच में बहुत ही पसंद आएंगे। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये कैसी लगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, लाइक और कमेंट तो बनता ही है। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Happy cooking.